नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। यहाँ मैं किताबों से संबंधित वीडियोस बनाती हूँ। तो अगर आपकी किताबों में रुचि है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। आज का वीडियो हिंदी में है। आज मैं chaurasi किताब की समीक्षा करने जा रही हूँ। चूँकि किताब हिंदी में थी तो मैंने सोचा कि समीक्षा करना भी हिंदी में ही उचित रहेगा। कुछ तिथियां और वर्ष हमेशा के लिए याद रहते हैं उनके साथ जुड़ी हुई दुखद घटनाओं को लेकर। ऐसा ही एक वर्ष है उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख विरोधी दंगे हमारे देश के ऊपर एक धब्बा है। इसके पीछे कारण था तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या। उनकी हत्या उन्हीं के बॉडीगार्ड्स ने की थी जो कि सिख थे। प्रतिशोध में हुए दंगों में लगभग 5000 निर्दोष सिख मारे गए। यह उपन्यास हमें उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों की बेहद सजीव झलक देते हुए शर्म और ग्लानि से भर देता है। chaurasi satya vyas द्वारा लिखित तीसरा उपन्यास है। यह न केवल प्रेम और हंसी ठिठोली से रंगी एक प्रेम कहानी है, बल्कि धार्मिक घृणा और उन्माद पर एक गहरी टिप्पणी भी है। इसमें प्रेम है, घृणा है, स्वार्थ है, लाचारी है, मानवता पर उठे हाथ हैं, ओछी राजनीति है, जो आपको सोचने पर मजबूर कर देता है। chaurasi कहानी है बोकारो शहर में रहने वाले ऋषि की, जो एक हिंदू है और अनाथ है। वह मिस्टर छाबड़ा, जो कि एक संभ्रांत सिख है, उनके घर पर किराएदार की हैसियत से रहता है। पढ़ा लिखा है तो ट्यूशन पढ़ाकर अपना खर्च निकाल लेता है और अपने मृत पिता के स्थान पर नौकरी पाने के लिए प्रशासन से संघर्ष भी करता रहता है। नेताओं से थोड़ी बहुत जान पहचान है तो मारपीट भी कर लेता है, किंतु सबकी मदद करता है। वह सबका है और सब उसके अपने हैं। मिस्टर छाबड़ा की एक ही बेटी है मनु, जो कि पूरी कहानी का केंद्र है। ऋषि निचली मंजिल पर रहता है और मिस्टर छाबड़ा ऊपर की मंजिल पर। किताब का आधे से ज़्यादा हिस्सा ऋषि और मनु की प्यार और तकरार से भरा है, लेकिन प्यार अपनी परिणति तक पहुंच पाता इससे पहले ही वो तारीख आ जाती है 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी, जिस दिन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की उन्हीं के सिख बॉडीगार्ड्स ने गोलियों से भूनकर हत्या कर दी। परिणाम स्वरूप दंगे भड़क उठे। कुछ लोगों के अपराध की सजा पूरे कौम को दी गई। इन सब दंगों के बीच में ऋषि केवल एक ही परिवार को बचाना चाहता है, अपने मनु के परिवार को। वह चाहकर भी दूसरों को बचा नहीं सकता था। उसने मनु और उसके परिवार को बचा तो लिया, लेकिन खुद हैवानियत के दलदल में उतरकर। उपन्यास उन्नीस सौ चौरासी के दंगों का एक बेहद दुखद विवरण प्रस्तुत करता है। कैसे अपने ही जान पहचान के लोग और पड़ोसी खिलाफ हो गए, यह देखने को मिलता है। कैसे सिखों को बेरहमी से मारा गया, यह मर्मस्पर्शी विवरण पढ़कर मन भीतर तक सिहर उठा। कैसे इंसानों को जिंदा जलाया गया और इंसानियत को भी। वाकई दंगाइयों का कोई धर्म नहीं होता।
Chaurasi पाठकों का परिचय करवाता है दो चरम भावनाओं से, प्रेम और घृणा। यह पाठकों का परिचय करवाता है प्रेम की पीड़ा से। प्रेम की सौंधी सौंधी खुशबू पूरे उपन्यास में बसी है। यह प्रेम ही आशा की एकमात्र किरण है कि मानवता अभी भी जीवित है। चौरासी के सिख विरोधी दंगों पर आधारित यह एक ऐसा उपन्यास है जो कि बहुत ही कम शब्दों में उस हिंसा का हाल सुनाने में सफल रहता है। मनु और उसके परिवार को बचाने के लिए ऋषि भी दंगों में शामिल हो जाता है, लेकिन उस दौरान भी वो अपने अंदर के इंसान और इंसानियत को जिंदा रखने के लिए जद्दोजहद करता रहता है। कहानी का आधा भाग बेहद ही दुखद था। दंगों की भयानक तस्वीर देखकर और बेकसूर लोगों की मौत के बारे में पढ़कर मन भारी हो जाता है। यह एक ऐसी कहानी है जिसे आसानी से भुलाया नहीं जा सकता। मनु की मासूमियत और ऋषि के शर्मीले स्वभाव के कारण आपको इन दोनों किरदारों से प्यार हो जाएगा। और इस कहानी के अंत के बारे में तो क्या कहूँ, लेखक ने क्या बखूबी इसे लिखा है। यह किताब उन लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी किताब है जिन्हें हिंदी में किताबें पढ़ने की आदत नहीं है, क्योंकि इसकी भाषा बहुत ही सरल और स्पष्ट है। यह उन बेहतरीन किताबों में से एक है जो कि आपको अंत तक बांधे रखती है। तो यह थी चौरासी उपन्यास के बारे में मेरी समीक्षा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करिए। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिए। जल्द ही एक नए वीडियो के साथ आपसे फिर मिलूंगी। धन्यवाद।